नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। दोस्तों आज हमने आपके लिए तैयार किया है हिंदी साहित्य के टॉप 50 क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये हमारा आपके लिए स्पेशल वीडियो है क्योंकि जो भी एग्जाम्स आते हैं उसमें हिंदी से रिलेटेड इसमें क्वेश्चंस ज़रूर आएंगे, इसलिए आप इसको जो है शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसके सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों हमारे जो नए यूज़र्स हैं, जो हमारे नए व्यूवर्स हैं, जो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए जिससे हम अपना जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो देखिए दोस्तों हमारा जो ये है वीडियो, इसमें हमारे टोटल 50 क्वेश्चंस हैं। तो हम चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपका इस तरह से बन सकता है कि अपभ्रंश के प्रथम महाकवि कौन थे? तो अपभ्रंश के प्रथम महाकवि स्वयंभू थे। मान लीजिए आपके ऑप्शन में आ जाता है स्वयंभू, तो आप इसे टिक कर सकते हैं। ये सारे क्वेश्चन वन लाइनर है जिसे आपको याद करने में भी आसानी रहेगी। अगला क्वेश्चन आपका इस तरह से बन सकता है कि अपभ्रंश का प्रथम प्रथम कड़वकबद्ध रच, रचना कौन सी है? वो है पौम चरित्र। किसके द्वारा रचित है? स्वयंभू के द्वारा। ठीक है, ये भी स्वयंभू थे, इसके रचयिता भी, जिसमें सात चौपाई के बाद एक दोहा क्रम की रचना की गई है। सात चौपाई के बाद एक दोहा को क्रम के अनुसार रखा गया है। ठीक है, अगला है, अगली रचना ये हो सकती है कि अपभ्रंश के प्रथम ऐतिहासिक वैयाकरण कौन थे? अपभ्रंश के प्रथम ऐतिहासिक वैयाकरण कौन थे, उनका नाम क्या था? मान लीजिए इस तरह से क्वेश्चन बना तो आप क्या लिखेंगे? हेमचंद्र थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि हिंदी के प्रथम कवि किसे कहा जाता है? हिंदी के प्रथम कवि सरहपा को, जो नौवीं सदी में के आ, क्या थे, कवि थे, जो नौवीं सदी के कवि थे। ठीक है, हिंदी के प्रथम कवि सरहपा थे। अगला क्वेश्चन है आपका इस तरह से है कि हिंदी में दोहा चौपाई का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? हिंदी में दोहा चौपाई का सर्वप्रथम प्रयोग सरहपा ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन ये है कि हिंदी की प्रथम रचना, देखिए हिंदी होता है एक हिंदी साहित्य होता है, दो अलग अलग रचनाएं हैं। तो पहला देखते हैं हिंदी की प्रथम रचना कौन सी है? तो हिंदी की प्रथम रचना श्रावकाचार्य देवसेन कृत है। ठीक है, ये इनके द्वारा है। अगला है कि हिंदी साहित्य की प्रथम रचना कौन सी थी? तो हिंदी साहित्य की प्रथम रचना पृथ्वीराज रासो चंद्रबरदाई थी। अगला है हिंदी साहित्य का प्रथम महाकाव्य किसे कहा जाता है? हिंदी साहित्य का प्रथम महाकाव्य पृथ्वीराज रासो को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आपका ऐसे हो सकता है कि हिंदी का काव्य में प्रथम बारह मासा वर्णन किसने किया था? ठीक है, हिंदी काव्य में प्रथम बारह मासा वर्णन किसने किया, किसमें किया गया है? तो आप इसे क्या बता सकते हैं? बिसलदेव रासो में। ठीक है, इनके द्वारा बिसलदेव रासो। अगला है किसी किसी भारतीय भाषा में रचित इस्लाम धर्मावलंबी कवि की प्रथम रचना कौन सी है? किसी भारतीय भाषा में रचित इस्लाम धर्मावलंबी कवि की प्रथम रचना संदेश राशक किसके द्वारा रची गई? अब्दुल रहमान के द्वारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन।
फिर है कि अवहट्ट का प्रथम सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? अवहट्ट का सर्वप्रथम प्रयोग विद्यापति ने कीर्तिलता में किया था, ठीक है, अवहट्ट का। इसी तरह से घुमा के क्वेश्चन जरूर पूछता है। फिर अगला है कि हिंदी के सर्वप्रथम गीतकार कौन थे? हिंदी के सर्वप्रथम गीतकार विद्यापति थे। अगला है हिंदी में सर्वप्रथम मुकरियों की शुरुआत किसने की थी? हिंदी में सर्वप्रथम मुकरियों की शुरुआत अमीर खुसरो ने की थी। भक्ति के प्रवर्तक, भक्ति के प्रवर्तक कौन थे? रामानुजाचार्य। अगला है हिंदी के प्रथम सूफी कवि कौन थे? हिंदी के प्रथम सूफी कवि असायत थे, ठीक। सूफी प्रेमाख्यान का प्रथम काव्य क्या है? सूफी प्रेमाख्यान का प्रथम काव्य का क्या नाम है? हंसावली असायत, ठीक है, ये सूफी प्रेमाख्यान का प्रथम काव्य है। अगला है हिंदी का प्रथम बड़ा महाकाव्य किसे कहा जाता है? हिंदी का प्रथम बड़ा महाकाव्य हंसावली असायत, ठीक है। अगला देखते हैं, हिंदी का प्रथम वक्रोक्ति कथात्मक महाकाव्य किसे कहा जाता है? हिंदी का प्रथम वक्रोक्ति कथात्मक महाकाव्य पद्मावत के नाम से जाना जाता है, पद्मावत को कहा जाता है। हिंदी की आदि कवित्री कौन थी? हिंदी की आदि कवित्री मीराबाई थी, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है कि कृष्ण भक्ति काव्य का सबसे प्रसिद्ध काव्य कौन सा था? जो कृष्ण भक्ति काव्य का सबसे प्रसिद्ध काव्य सूरसागर था, किसके द्वारा रचित था? सूरदास जी के द्वारा। अगला है राम भक्ति का सबसे प्रसिद्ध काव्य कौन सा है? राम भक्ति का सबसे प्रसिद्ध काव्य रामचरितमानस है, सबसे श्रेष्ठ काव्य है, किसके द्वारा कहा गया? ये तुलसीदास जी के द्वारा इसे रचना की गई इसकी, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कि भक्ति काल को काव्य का स्वर्ण युग घोषित करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? भक्ति काल को काव्य का स्वर्ण युग घोषित करने वाला प्रथम व्यक्ति जॉर्ज ग्रियर्सन था, ठीक है, जॉर्ज ग्रियर्सन ही थे, ठीक है, इन्हीं के नाम से जाना जाता है। इन्होंने क्या कहा था? भक्ति काल को काव्य का स्वर्ण युग घोषित किया था। अगला है सर्वप्रथम सतसई परंपरा का आरंभ कहाँ हुआ, किसने किया? सर्वप्रथम सतसई परंपरा का आरंभ तुलसी सतसई ने किया। अगला देखते हैं, फिर है कि रीति काव्य का सर्वप्रथम ग्रंथ, रीति काव्य का सर्वप्रथम ग्रंथ कौन सा है? हित तरंगिणी, किसके द्वारा? कृपा राम के द्वारा। रीति काव्य का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। रीत काव्य का सर्वप्रथम ग्रंथ कौन सा है? हित तरंगिणी, किसके द्वारा है? कृपा राम के द्वारा। अगला है खड़ी बोली में लिखित सर्वप्रथम काव्य ग्रंथ किसके द्वारा था? तो वो कौन थे? श्रीधर पाठक के द्वारा अनुवादित था, जो उसका नाम क्या था? हर्मित, और ये क्या था? एकांतवासी योगी, ठीक है। यानी खड़ी बोली में लिखित सर्वप्रथम काव्य ग्रंथ किसने लिखा था? ये था अनुवादित है, किसके द्वारा? श्रीधर पाठक के द्वारा है। उसका नाम क्या है? हर्मित जो क्या थे? एकांतवासी योगी थे। फिर अगला है खड़ी बोली के प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि। ठीक है, खड़ी बोली के प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि कौन है? श्रीधर पाठक जी हैं। अगला है खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य प्रिय प्रवास है, किसके द्वारा रचित है? हरि औध के द्वारा। अगला क्वेश्चन आपका ये है कि गीति काव्य शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो गीति काव्य शब्द का गीति काव्य शब्द शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग लोचन प्रसाद पांडे ने कुसुमन माला की भूमिका में किया। कुसुमन माला की भूमिका में किया किसने? लोचन प्रसाद पांडे ने। अगला है छायावाद की प्रथम कृति। छायावाद की प्रथम कृति कौन सी है? पूछा जाएगा एग्जाम में तो आप क्या लिखेंगे? सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत ही फेमस है, ये पूछा जाएगा तो आप बता सकते हैं ये झरना है। छायावाद की पहली कृति झरना 1918 में किसके द्वारा? जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा रचित है। झरना यह एक कविता है, ठीक, झरना एक कविता है, कई एग्जाम्स में ये पूछे भी गए हैं। चलिए अगला देखते हैं। फिर है कि शुक्लानुसार छायावाद का प्रथम प्रतिनिधि कवि किसे कहा जाता है? छायावाद शुक्लानुसार छायावाद का प्रथम प्रतिनिधि कवि सुमित्रा नंदन पंत जी को कहा जाता है। इन्होंने ही क्या किया था? शुक्लानुसार छायावाद का प्रथम प्रतिनिधि कवि को कवि कौन कहा जाता है? सुमित्रा नंदन पंत को। अगला है मुक्त छंद का प्रथम प्रयोगकर्ता कौन थे? तो मुक्त छंद का प्रथम प्रयोगकर्ता कौन थे? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। और इनकी रचना क्या थी? जूही की कली। जूही की कली में इन्होंने क्या किया था? मुक्त छंद का प्रयोग किया था। अगला है कि निराला की प्रथम कविता कौन थी? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम्स में पूछा भी गया है, हो सकता है आपकी आने वाले एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आ भी जाए, इस, इसको आप अंडरलाइन कर लीजिएगा। निराला की प्रथम कविता कौन थी? तो निराला की प्रथम कविता जूही की कली, जो 1916 में इन्होंने इसकी रचना की थी। फिर अगला है प्रयोगवाद शब्द का प्रथम प्रयोग। प्रयोगवाद शब्द का प्रथम प्रयोग किसने किया था? नंद दुलारे वाजपेयी ने किया था प्रयोगवाद शब्द का। फिर अगला है नवी नई कविता नाम किसने दिया था? नई कविता नाम अज्ञेय जी ने दिया था, ठीक है। फिर अगला है अज्ञेय की प्रथम काव्य कृति कौन थी? अज्ञेय जी की प्रथम काव्य कृति का नाम भग्न दूत था, जिन्होंने 1933 में इसकी रचना की थी। फिर अगला है प्रेमचंद्र का प्रथम उपन्यास। प्रेमचंद्र जी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? प्रेमा, अर्थात दो साखियों का विवाह, 1907। हम खुरमा व हम सबाब का हिंदी रूपांतरण है, ठीक है। फिर अगला है हिंदी का प्रथम उपन्यास। हिंदी का प्रथम उपन्यास किसे कहा जाता है? परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास कृत। ठीक है, परीक्षा गुरु क्या है? यह है हिंदी का प्रथम उपन्यास किसके द्वारा? लाला श्रीनिवास दास के द्वारा कृत है। फिर अगला है, प्रेमचंद्र का मूल रूप से हिंदी में लिखित प्रथम उपन्यास क्या है? प्रेमचंद के द्वारा मूल रूप से हिंदी में लिखित प्रथम उपन्यास का नाम है कायाकल्प, जिसकी रचना 1926 में प्रेमचंद ने की थी। अगला है, जैनेन्द्र का प्रथम उपन्यास कौन सा है? जैनेन्द्र जी का प्रथम उपन्यास परख है, जो उन्नीस सौ उनतीस में इसकी रचना की गई। अगला है, इला चंद्र जोशी का प्रथम उपन्यास क्या है? तो इला चंद्र जोशी का प्रथम उपन्यास घृणामयी है, जो उन्नीस सौ उनतीस में इसकी रचना हुई। अगला है, भगवती चरण वर्मा का प्रथम उपन्यास क्या है? तो भगवती चरण वर्मा का प्रथम उपन्यास चित्रलेखा है, जिसकी रचना 1934 में हुई। दोस्तों ये सन भी इसीलिए दिया गया है कि कभी-कभी इसके स्थान पर सन भी पूछ लेता है कि चित्रलेखा की रचना कब हुई, घृणामयी की रचना कब हुई, तो आप इसको साथ-साथ सन भी याद करते चलिए। ठीक है, अगला है अज्ञेय का प्रथम उपन्यास कौन सा? मतलब अज्ञेय जो थे उनकी प्रथम उपन्यास क्या थी? तो उनका प्रथम उपन्यास है शेखर एक जीवनी, जिसकी रचना 1941 में इन्होंने की थी। अज्ञेय जी का प्रथम उपन्यास शेखर एक जीवनी है। फिर है कि रेणु का प्रथम उपन्यास क्या है? फणीश्वरनाथ रेणु, इनका पूरा नाम है फणीश्वरनाथ रेणु। इनका प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो इनका पहला उपन्यास था मैला आंचल, ये कई एग्जाम में पूछा भी गया है। इसकी रचना हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, फिर अगला है निर्मल वर्मा का प्रथम उपन्यास कौन था? तो निर्मल वर्मा जी का प्रथम उपन्यास था वे दिन, जिसकी रचना उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी। फिर नेक्स्ट है हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी। हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी कौन सी थी? इंदुमती, किसके द्वारा रची थी? किशोरी लाल जी के द्वारा। फिर है हिंदी की प्रथम कहानी लेखिका कौन थी? हिंदी की प्रथम कहानी लेखिका बंग महिला राजेंद्र बाला घोष। ठीक है, बंग महिला घोष क्या है? बंग महिला क्या है? राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र बाला घोष जी के द्वारा है। फिर और ये क्या है कहानी इनकी कौन सी? दुलाई वाली। दुलाई वाली इनकी क्या है कहानी। अगला है प्रसाद की प्रथम कहानी, जयशंकर प्रसाद की प्रथम कहानी ग्राम, जो 1911 में रचित थी, इंदु पत्रिका में इसको प्रकाशित किया गया था। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। फिर दोस्तों ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने पढ़ा भी होगा कई बार कि प्रेमचंद्र की प्रथम कहानी कौन सी है। तो प्रेमचंद्र जी की प्रथम कहानी थी पंच परमेश्वर, जो 1916 में रचित थी। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। फिर अगला है निर्मल वर्मा का प्रथम कहानी संग्रह क्या था? तो निर्मल वर्मा का प्रथम कहानी संग्रह परिंदे था, जो 1960 में रचित की गई थी। इसकी रचना 1960 में की गई थी परिंदे। फिर है कमलेश्वर का प्रथम कहानी संग्रह क्या था? तो कमलेश्वर का प्रथम कहानी संग्रह था राजा निर्बंसिया, जो उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी रचना की गई थी।
तो दोस्तों ये थे हमारे आज के टॉप 50 क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों पसंद आया होगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, हो सके तो अपने दोस्तों में शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और जो हमारे नए व्यूवर्स हों, जो हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए इसमें, क्योंकि आपका पैसा नहीं लगना है, ऊपर से आपको फ्री में अपडेट्स मिलती रहेंगी। हम जो भी अपना नेक्स्ट वीडियो डालेंगे वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंच जाएगा। आप बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।